हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम Class 11th के हिस्ट्री का चैप्टर नंबर थर्ड यानी तीन महाद्वीपों में फैला साम्राज्य के Most Important MCQ करने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि Class 11th का जो जो हिस्ट्री का EXAM है उसमें दोस्तों देखा जाए तो कुल तीन दिन का समय शेष रह गया है। तो इस लिहाज से वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो देखने के बाद जो है आपको इस चैप्टर में और भी कुछ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं, और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों ज़रूर लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन इस जो चैप्टर का हम करते हैं दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन, ईसा मसीह के जन्म से लेकर 630 ईस्वी के दशक तक यूरोप, उत्तरी अफ्रीका तथा मध्य पूर्व तक के दो सशक्त राज्य थे। तो वो दो सशक्त राज्य कौन से थे? ए रोम तथा यूनान, सॉरी रोम तथा ईरान, बी रोम और इराक, रोम और यूनान, यूनान और ईरान। तो दोस्तों जो दो सशक्त राज्य थे वह है दोस्तों रोम और ईरान। जी हाँ, रोम और ईरान इसका सही उत्तर है, यानी ए इसका सही उत्तर है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, रोम साम्राज्य में शामिल था। तो रोम साम्राज्य में शामिल था ए आधुनिक जो है, यानी आधुनिक यूरोप का, यहाँ पर यूरोप नहीं दोस्तों, आधुनिक यूरोप, ठीक है, आधुनिक यूरोप का अधिकांश भाग, बी पश्चिम एशिया, सी उत्तरी अफ्रीका का एक बहुत बड़ा भाग, डी उपरोक्त सभी। तो रोम साम्राज्य में जो शामिल था वो है दोस्तों उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर तीन, रोम साम्राज्य दक्षिणी सीमा पर स्थित था। तो रोम साम्राज्य दक्षिणी सीमा पर स्थित था। A Great Barrier Reef, B Sahara रेगिस्तान, सी गोबी मरुस्थल, डी इनमें से कोई नहीं। तो रोम साम्राज्य की दक्षिणी सीमा पर स्थित था दोस्तों वो था सहारा रेगिस्तान, यानी बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर फोर, रोम साम्राज्य की प्रशासनिक भाषा थी। तो रोम साम्राज्य की प्रशासनिक भाषा ए लातिनी, बी यूनानी, सी तुर्की, डी ए और बी दोनों। तो रोम साम्राज्य की जो प्रशासनिक भाषा थी तो वह थी दोस्तों लातिनी और यूनानी, यानी ए और बी दोनों सही उत्तर है। और अधिकांश रोम के लोगों द्वारा जिस भाषा का प्रयोग किया जाता था वो था यूनानी, यानी जो अभिजात वर्ग जिस भाषा का प्रयोग करते थे प्रशासन में प्रयोग करने के लिए। लेट नेक्स्ट क्वेश्चन, रोम सम्राट अगस्टस, जी हाँ अगस्टस, रोम सम्राट अगस्टस अगस्टस को प्रथम नागरिक कहे जाने के उद्देश्य सम्मान प्रदान करना था। तो रोम सम्राट को प्रथम नागरिक कहे जाने के पीछे क्या उद्देश्य था? ए, संविधान के प्रति सम्मान प्रकट करना, बी, सीनेट के प्रति, सी, नागरिकों के प्रति, या डी, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों रोम सम्राट अगस्टस को प्रथम नागरिक कहे जाने का जो उद्देश्य था वह सम्मान प्रकट करने था सीनेट के प्रति, यानी बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न नंबर छः, बलात् भर्ती वाली सेना थी। जी हाँ, बलात् भर्ती वाली सेना कहाँ की थी? तो बलात् भर्ती वाली जो सेना थी वो थी दोस्तों फारस की, जिसमें कम से कम 25 वर्ष तक जो है सैनिकों को सेना में जो है अपनी सेवा देनी होती थी। प्रश्न नंबर सात, रोम के प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था, यह बात दर्शाती है। तो रोम के प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था, यह बात क्या दर्शाती है? तो रोम के प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था, यह बात दर्शाती है कि सेना के व्यावसायिक स्वरूप को, बी अनिवार्य सेवा को, सी सेना के सम्राट की प्रतिष्ठा को, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों रोम के प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था, ये इनमें से किसी बात को सही रूप से सिद्ध नहीं करता है, बल्कि रोम के प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था, ये इस बात को दर्शाता है कि जो है रोम ने अपने सेना को अनिवार्य रूप से या कह सकते हैं कि सैनिकों में महत्वता प्रदान करने की बात कही थी। इस वजह से वहाँ पर सैनिकों को जो वेतन दिया जाता था और रोम में वेतन प्रदान करना एक प्रकार सैनिकों को मजबूती को दिखाता है। गृह युद्ध का उद्देश्य है। जी हाँ, गृह युद्ध का क्या उद्देश्य होता है? तो दोस्तों गृह युद्ध का उद्देश्य है वो है सत्ता हथियाना। रोम के सम्राट अगस्टस का शासनकाल जाना जाता है। जी हाँ, अगस्टस, रोम के सम्राट का अगस्टस का शासनकाल जाना जाता है किसके लिए? युद्ध के लिए, शांति के लिए, गृह युद्ध के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो रोम के सम्राट जो प्रथम सम्राट है रोम के, उसका शासनकाल जाना जाता है शांति के लिए। दिनारियस नामक सिक्के में शुद्ध चांदी होती थी। तो दिनारियस नामक सिक्के में जो शुद्ध चांदी होती थी वो होती लगभग साढ़े चार ग्राम। तो दोस्तों आपको क्वेश्चन में बताना है कि दिनारियस नामक सिक्के किस शासक के द्वारा जारी किए गए थे। शासक का नाम दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है, कि शासक कौन था। रोम के साम्राज्य प्रणाली का मूल आधार क्या था? तो रोम साम्राज्य की प्रणाली का मूल आधार क्या था? तो रोम साम्राज्य की प्रणाली का जो मूल आधार था दोस्तों वह था बड़े-बड़े शहर, ठीक है, बड़े-बड़े शहर। नेक्स्ट, रोम साम्राज्य के संदर्भ में नगर एक ऐसा शाही शहर था जिसमें शामिल था अपने ही मजिस्ट्रेट, नगर परिषद, एक निश्चित राज्य क्षेत्र, डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों रोम साम्राज्य के संदर्भ में नगर का जो शाब्दिक अर्थ था उसमें ये सभी शामिल होते हैं, यानी डी इसका सही उत्तर है।
प्रश्न नंबर तेरह, ईरान में सार्वजनिक स्नान का विरोध किया। तो ईरान में सार्वजनिक स्नान का विरोध किया गया। ए पुरोहितों ने, बी शासक ने, सी स्त्रियों ने, डी सैनिकों ने। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों पुरोहित वर्ग ने। ईरान के पुरोहित वर्ग ने सार्वजनिक स्नान का विरोध इस आधार पर किया कि इससे इससे जल अपवित्र होता है, बीमारियां फैलती हैं, भ्रष्टाचार फैलता है, धन का अपव्यय होता है। तो दोस्तों ईरान के पुरोहित वर्ग ने सार्वजनिक स्नान का विरोध इस आधार पर किया क्योंकि इससे जल अपवित्र होता है। जैसे आप सभी बता दो तो हड़प्पा सभ्यता में सार्वजनिक स्नान करने की जो है वहाँ पर साक्ष्य मिले हैं। रोम साम्राज्य का धनी सॉरी घनी आबादी वाला प्रदेश था। तो रोम साम्राज्य का जो घनी आबादी वाला प्रदेश था उसमें दोस्तों इटली में कैम्पेनिया भी ठीक है, इसके अलावा इटली में सिसली, मिस्र में पैटियम, जी क्या है पैटियम, माफ़ कीजिएगा फैट लिखा हुआ यहाँ पर, ये क्या है पैटियम, ठीक है दोस्तों पैटियम, ठीक है, मिस्र में पैटियम तथा गैलीली, जी हाँ गैलीली, ठीक है, ये दो शहर थे मिस्र में। तो ये उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। चरवाहों द्वारा ऋतु के अनुसार अपने पशुओं के साथ साथ स्थान बदलना क्या कहलाता है? तो दोस्तों चरवाहों द्वारा ऋतु के अनुसार अपने पशुओं के साथ स्थान बदलना कहलाता है ऋतु परिवास। रोमन साम्राज्य में जल शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग होता था। तो रोमन साम्राज्य में जल शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग होता था, वो होता था दोस्तों भूमध्य सागरीय क्षेत्र में। प्रश्न नंबर अठारह, रोमन साम्राज्य में सोने चांदी की खानों की खुदाई में जिस शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग होता था। तो रोमन साम्राज्य में सोने चांदी की खानों की खुदाई में जिस शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग होता था, तो दोस्तों जिस शक्ति का बड़े पैमाने पर प्रयोग होता था अगर उसकी बात करें तो वो थी दोस्तों जल शक्ति। दास प्रजनन का उद्देश्य था। तो दोस्तों दास प्रजनन का क्या उद्देश्य था? तो दास प्रजनन का उद्देश्य था अधिक से अधिक दास प्राप्त करना। और जैसे आप सभी को पता है कि दास जिसके पास सबसे ज़्यादा अधिक दास होते थे उसकी महत्वता ज़्यादा होती थी। प्रश्न नंबर बीस, रोम में अधिक महंगा श्रम था। तो रोम में अधिक महंगा जो श्रम था वो श्रम था दोस्तों दास श्रम।
रोम के लोग, जी हाँ रोम के लोग, रोम के लोग अपने श्रमिकों पर नियंत्रण रखने के लिए निम्न ढंग अपनाते थे। तो रोम के लोग अपने सर जो है श्रमिकों पर नियंत्रण रखने के लिए क्या अपनाते थे? उन्हें दागा जाता था, उन्हें जंजीरों में रखा जाता था, उनके साथ ऋण संविदा जो है ऋण संविदा के रूप में, ऋण संविदा के रूप में करार किया जाता था। तो दोस्तों रोम में श्रमिकों पर नियंत्रण रखने के लिए उपरोक्त सभी ढंग अपनाए जाते थे। रोमन सेनेटर तथा नाइट वर्ग असमानता दर्शाने वाला बिंदु है, यानी रोमन सेनेटर तथा नाइट वर्ग में असमानता दर्शाने वाला जो बिंदु है वह दोस्तों कई नाइट जहाज़ों के स्वामी थे, कई नाइट व्यापारी थे, कई नाइट साहूकार थे, यानी उपरोक्त सभी। रोमन सरकार ने चांदी के सिक्कों के स्थान पर जिस धातु के सिक्के चलाए वो कौन है? तांबा, कांसा, इस्पात या सोना? तो वह दोस्तों सोना। ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य का राजधर्म बना, तो ईसाई धर्म जो है रोमन साम्राज्य का धर्म बना तो है दोस्तों चौथी शताब्दी में। आपको बताना है कि किस शासन के काल में रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म जो है राज्य धर्म बन जाता है। कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर जरूर बताइए दोस्तों। रोमोत्तर राज्य जिस मूल के लोगों में स्थापित किए गए, तो रोमोत्तर राज्य जिस मूल के लोगों में स्थापित किए गए वो मूल लोग थे जर्मन। ए इसका सही उत्तर है। रोमोत्तर राज्यों की स्थापना हुई, तो रोमोत्तर राज्यों की स्थापना होती है दोस्तों डी 540 के दशक में। निम्न लेखक की रचना कैसे रोम के लोगों का अपने कामगारों के प्रति व्यवहार का पता चलता है? तो कामगारों के प्रति अपने व्यवहार का पता चलता है। यह दोस्तों कोलुमेला, ठीक है, जो कोलुमेला भी कहते हैं, ये भी साहित्यकार है कोलुमेला, ठीक है। इसके बाद जो है वरिष्ठ प्लिनी, सी अगस्टीन। तो दोस्तों वो सभी जो है सभी तीनों यानी उपरोक्त सभी जो है इसके साथ पता इन्हें चलता है। रोम तथा ईरान द्वारा आपस में बांटे गए अधिकांश भाग को चीनी लोग क्या कहते थे? तो रोम तथा ईरान द्वारा आपस में बांटे गए अधिकांश भाग को चीनी लोग क्या कहते थे? ताचीन, हूचीन, चीन हु, तामिंग। तो चीनी लोग उसे कहा करते थे दोस्तों ता चीन। ये सही है। चीनी लोगों का वा चीन से अभिप्राय था, तो चीनी लोगों का वा चीन से अभिप्राय था दोस्तों वह है बृहत्तर चीन से, यानी बी इसका सही उत्तर है।
रोमन साम्राज्य को पूर्ववर्ती तथा परवर्ती चरणों में विभाजित करने वाली शताब्दी है। तो रोमन साम्राज्य को पूर्ववर्ती और परवर्ती चरणों में विभाजित करने वाली जो शताब्दी है वो है दोस्तों तीसरी शताब्दी। रोम में सबसे बुरे सम्राट वे माने जाते थे जिनका निम्न के प्रति व्यवहार शत्रुतापूर्ण होता था। तो रोम में सबसे बुरे सम्राट कौन से माने जाते थे? तो जिनका दोस्तों सेनेट के प्रति निम्न व्यवहार था। जी हाँ, डी सेनेट, सेनेट के प्रति निम्न व्यवहार रखने वाले सम्राट को सबसे बुरा या निम्न सम्राट माना जाता था। मिस्र में साक्षरता के बारे में बताने वाले औपचारिक दस्तावेज लिखने पाए गए हैं या लिखित पाए गए हैं, लिखे हुए पाए गए हैं। तो औपचारिक दस्तावेज कहाँ लिखे पाए गए दोस्तों? वो लिखे पाए गए हैं पैपायरस पर। जी हाँ, कहाँ पर? पैपायरस, पैपायरस पर, ठीक है, पैपायरस पर। छठी शताब्दी में जस्टिनियन के शासनकाल में मिस्र से रोमन साम्राज्य को करों के रूप में प्राप्त होने वाली वार्षिक धनराशि थी। तो वार्षिक धनराशि कितनी प्राप्त होती थी मिस्र से रोमन साम्राज्य को? तो जो वार्षिक धनराशि प्राप्त होती थी वो थी दोस्तों 25 लाख सोलिडस। जी हाँ, 25 लाख सोलिडस। रोमन लोग निम्नलिखित देवी देवता की पूजा करते थे। तो रोमन लोग जिन देवी देवता की पूजा करते थे उनमें जुपिटर, जूनो, मिनर्वा, ये तीनों सब यानी उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है दोस्तों। सातवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में रोम साम्राज्य किस नाम से जाना जाता था? तो सातवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में रोम साम्राज्य जाना जाता था बेजेंटाइन साम्राज्य। जी हाँ, बेजेंटाइन साम्राज्य में। नेक्स्ट, रोम का वह विशाल भवन जहाँ तलवारी जंगली जानवरों का मुकाबला करते थे कहलाता था। तो उस विशाल भवन को जहाँ तलवारी जंगली जानवरों का मुकाबला करते थे उसे कहा जाता था कोलिसियम। जी हाँ, क्या कहा जाता था उसे? उसे कोलिसियम कहा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट, रोम के इतिहास की जानकारी के प्रमुख स्रोत कौन से हैं? तो रोम के इतिहास की जानकारी के प्रमुख स्रोत हैं पाठ्य सामग्री, प्रलेख अथवा दस्तावेज, भौतिक अवशेष, उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। रोम को ईरान के साम्राज्य से कौन सी नदी अलग करती थी? तो रोम को दोस्तों ईरान के साम्राज्य से जो नदी अलग करती थी वह है दोस्तों फरात नदी। जी हाँ, भूमि की एक संकरी पट्टी जिसके किनारे फरात नदी बहती थी वही रोम को ईरान के साम्राज्य से अलग करती थी। भूमध्य सागर को रोम का डैश माना जाता था। तो भूमध्य सागर को दोस्तों रोम का हृदय स्थल माना जाता था।
रोम साम्राज्य की उत्तरी सीमा डैश नदियां बनाती थी। तो रोम साम्राज्य की जो उत्तरी सीमा डैश नदियां बनाती थी वो नदी है दोस्तों राइन और डैन्यूब। जी हाँ, इसके अलावा दोस्तों जो दक्षिणी सीमा बनाता था वो था सहारा रेगिस्तान, सहारा रेगिस्तान। ठीक है दोस्तों, दक्षिणी सीमा। नेक्स्ट, राजा अभिजात वर्ग और सेना रोम साम्राज्य के थे। तो राजा अभिजात और, और वर्ग और सेना रोम साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास के तीन प्रमुख खिलाड़ी थे। जी हाँ, तीन प्रमुख खिलाड़ी। एम्फोरा क्या था? एम्फोरा एक प्रकार के मटके और कंटेनर होते थे दोस्तों, जिसमें शराब, जैतून के तेल और अन्य तरल पदार्थों को ढुलाई होती थी। और अगर हम बात करें तो ये कहाँ बनाए जाते थे? तो बनाए जाते थे ये भूमध्य सागरीय प्रदेश में। जी हाँ, भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में ये एम्फोरा बनाए जाते थे। रोम साम्राज्य के लोग गेहूं कहाँ से मंगाते थे? तो रोम साम्राज्य के लोग जो है गेहूं सिसिली, ट्यूनिसिया, इन दोनों जगह से मंगाया करते हैं। सी इसका सही उत्तर है। अगर अंगूरी शराब की बात करें तो अंगूरी शराब दोस्तों इटली, अंगूरी शराब इटली से आती थी। इटली यानी कैम्पोनिया, इटली में कहाँ से? कैम्पेनिया, इटली में कैम्पेनिया से अंगूरी शराब आती थी। और ट्यूनिसिया का जो शहर का नाम है जहाँ से गेहूँ मंगाया उसे कहा जाता है बाइजेकियम, बाइजेकियम, बाइजेकियम कहा जाता है। ठीक है उसे। चलिए नेक्स्ट, सॉलिडस क्या था? सो सॉलिडस दोस्तों ये था एक सोने का शुद्ध सोने का सिक्का जिस जो चार दशमलव पाँच ग्राम को होता था। और किसने चलाया था इसे? सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने। जी हाँ, सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने इस सोने के सिक्कों को चलाया था। जी हाँ, ठीक है, इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे। नेक्स्ट, किस घटना को प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है? तो है अरब से शुरू होने वाले इस्लाम के विस्तार को। सेंट ऑगस्टिन कौन थे? तो सेंट ऑगस्टिन दोस्तों अफ्रीका के हिप्पो नगर के बिशप थे और इन्हें चर्च के बौद्धिक इतिहास में सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। यानी डी इसका विकल्प सही है, ए और बी दोनों सही हैं। नेक्स्ट, प्रिंसिपेट की स्थापना किसने की? तो प्रिंसिपेट की स्थापना अगर हम बात करें दोस्तों तो रोम के प्रथम सम्राट अगस्टस ने 27 ईसा पूर्व में जो है प्रिंसिपेट की स्थापना की। कब की? 27 ईसा पूर्व में। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों एक शब्द यहाँ पर जो है पूछा जा सकता है आपसे, मैं भूल गया था ना, वो है आपका फ्रैंकसिस। जी हाँ, फ्रैंक, ठीक है, इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिए, फ्रैंकिसिस। तो फ्रैंकिसिस अथवा इसे सुगंधित राल भी कहते हैं। तो फ्रैंकिसिस अथवा सुगंधित राल जो है इसका काम क्या होता है, धूप अगरबत्ती बनाने के लिए, इत्र बनाने के लिए। और इसे किससे प्राप्त किया जाता था? फ्रैंकिसिस को किससे प्राप्त किया जाता था? इसे प्राप्त किया जाता था बोसवेलिया, यहाँ बोसवेलिया, बोसवेलिया के पेड़ की छाल से इसे प्राप्त किया जाता था और इसे सुखा लिया जाता था, बाद में इसकी राल तैयार होती थी, ठीक है। और जो सबसे उत्कृष्ट किस्म की जो राल प्राप्त होती थी वो कहाँ से प्राप्त होती थी? तो ये अरब प्रायद्वीप से जो है प्राप्त होती। कहाँ से होती थी? अरब प्रायद्वीप से प्राप्त होती थी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, रोम साम्राज्य के परवर्ती काल में कौन सी सामाजिक श्रेणियां थी? तो रोम साम्राज्य के परवर्ती काल में जो सामाजिक श्रेणियां थी वह अभिजात वर्ग, मध्यम वर्ग, निम्न वर्ग या सभी। तो उसका जो है उत्तर दोस्तों सभी है जो परवर्ती की बात करें। इसी प्रकार से पूर्ववर्ती की बात करें तो पूर्ववर्ती में दोस्तों कौन कौन थे? सेनेटर, पहला था सेनेटर पूर्ववर्ती में, दूसरे थे अश्वरोही या नाइट वर्ग जिसे आप कहते हैं अश्वरोही या नाइट वर्ग, तीसरे थे दोस्तों जनता का सम्मानीय वर्ग, जनता का सम्मानीय वर्ग, और चौथे दास। तो ये थे पूर्ववर्ती। परवर्ती में ये तीनों थे और पूर्ववर्ती में ये चारों थे। क्लियर। सम्राट अगस्टस के शासनकाल में इटली कुल पचहत्तर लाख आबादी में डैश दास थे। तो इटली की कुल आबादी में दोस्तों जी कितने दास थे? तो वो थे दोस्तों तीस लाख, यानी पचहत्तर लाख की कुल आबादी में तीस लाख जो है दास थे। ठीक है। प्रश्न नंबर पचास, रोमन साम्राज्य में श्रम प्रबंधन श्रमिकों पर नियंत्रण रखने के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो कथन सत्य की बात करें तो दोस्तों रोम में श्रम प्रबंधन तथा मजदूरों को अपने नियंत्रण में रखने पर विशेष महत्व दिया जाता था। इसका उद्देश्य श्रमिकों से अधिक से अधिक काम लेना था। दस दस श्रमिकों के समूह बनाया गया था। ये सभी कथन जो है दोस्तों सत्य हैं। जी हाँ, सभी कथन जो है सत्य हैं। रोम का विध्वंस किसने कर दिया? तो रोम का विध्वंस किया था दोस्तों विसिगोथों ने। किसने किया था? विसिगोथों ने रोम का विध्वंस कर दिया था। 52 किस किसे रोमन साम्राज्य का पुनर्गठन के लिए जाना जाता है? तो दोस्तों डायोक्लेटियन को रोमन साम्राज्य के पुनर्गठन के लिए जाना, जिन्हें सौ प्रांतों का जो है पुनर्गठन किया था। इसके साथ साथ दोस्तों है जस्टिनियन का भी प्रश्न पूछा जा सकता है, जिसने इटली पर पुनः अधिकार किया था।
साथ साथ दोस्तों आपसे प्रश्न जो पूछा जा सकता है, जैसे गोल फ्रैंको का राज था, इटली में लोम्बार्डी का राज था, स्पेन में विश्वगोथों का राज था, इस तरह से भी आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये था रोम जो है यूरोप जो तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। इनमें से दोस्तों अधिकतर क्वेश्चन जो आपको पेपर में देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चन हैं दोस्तों जो कल मैं आपको इस चैप्टर से कराऊंगा। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो संबंधित कोई भी प्रश्न अगर आपको पूछना है तो दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं और सेकंड टर्म की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो हमें ज्वाइन ज़रूर कीजिए। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो ज़रूर लाइक कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए कीजिए। और इससे हमें और ज़्यादा जो है एक कह सकते हैं कि आप लोगों को काम करने की तत्परता होती है, जिससे हम आपके लिए और अच्छी तरह से काम कर सके। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।